ये मत सोचना कि 12th ख़त्म हो गई, बस पढ़ाई यहाँ पे बिल्कुल ओवर हो गई, अब मैं बिल्कुल शांति से बैठूंगा और मज़े करूँगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि जब आप लोग देखोगे ना अपने फ्रेंड्स को ही एडमिशन लेते हुए कि वो किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले रहा है, वो कुछ अच्छा कोर्स कर रहा है, आगे चल के वो कुछ हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं भी क्या पूछ रहा हूँ, आप लोग तो बहुत खुश हो गए इस बात को लेकर कि चलो एग्ज़ाम फाइनली कैंसिल हो गए। आप लोग काफ़ी दिनों से मेहनत कर रहे थे, ट्वीट पे ट्वीट कर रहे थे कि एग्ज़ाम्स कैंसिल हो जाएं, तो फाइनली एग्ज़ाम जो है वो कैंसिल हो गए। वहीं पे कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्हें थोड़ा सा दुख होगा, जो अच्छा स्कोर करना चाहते थे, 12th में अच्छे मार्क्स लाना चाहते थे, वो बच्चे थोड़ा सा परेशान होंगे कि एग्ज़ाम जो है वो कैंसिल हो गए। तो आप लोगों के लिए भी मैं एक समाधान लेकर आया हूँ, वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना, आप लोग की सारी प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाएंगी। और जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि हमारा सफ़र जो है वो बस ख़त्म हो गया, हमने 12th की पढ़ाई जो है वो कंप्लीट कर ली, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचो, सफ़र की तो अभी शुरुआत हुई है। ये जो 12th class तक का जो सफ़र होता है ना, ये तो बस इतना सफ़र है समझ लो कि जैसे आप गाड़ी पकड़ के प्लेटफॉर्म तक आते हो, अभी यहाँ से अब आपको जो है ट्रेन पकड़नी है और आपको अपना फ्यूचर डिसाइड करना है, आगे चल के आपको क्या करना है। अभी तक आप ये सोच रहे थे कि आपको हर कोई कह रहा था कि पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, 12th के एग्ज़ाम है, बोर्ड के एग्ज़ाम है, लेकिन अब आपका एक ऐसा दौर चालू होगा कि आपको यहाँ से कोई नहीं कहने वाला कि बेटा पढ़ ले, आगे एग्ज़ाम देना है, आगे क्या करना है, कैसे करना है। कुछ पेरेंट्स हैं जो बोलते हैं, बाकी मोस्टली आप लोग को यही सुनने को मिलेगा कि जो मन में आए करो, खुद डिसाइड करो। अब आपको यहाँ से खुद डिसाइड करना है कि आपको क्या करना है। ये मत सोचना कि 12th ख़त्म हो गई, बस पढ़ाई यहाँ पे बिल्कुल ओवर हो गई, अब मैं बिल्कुल शांति से बैठूंगा और मज़े करूंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि जब आप लोग देखोगे ना अपने फ्रेंड्स को ही एडमिशन लेते हुए कि वो किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले रहा है, वो कुछ अच्छा कोर्स कर रहा है, आगे चल के वो कुछ बन जाएगा, और आप क्या कर रहे हो, आप बैठे हुए हो, आपने अभी तक कुछ डिसाइड ही नहीं किया, और इसी चक्कर में आप पूरा अपना एक साल बर्बाद कर दोगे। उसके बाद आपकी आंखें खुलेंगी, उसके बाद आप सोचोगे कि आपको कहीं एडमिशन ले लेना चाहिए। जब आप आपकी अब ये हैबिट हो जाएगी, जब दूसरों को देखोगे ना तब खुद सोचोगे कि मुझे भी कहीं अच्छी जगह एडमिशन मिल जाता या मैं कहीं अच्छी जगह एडमिशन ले लूँ। तो इसलिए शांत नहीं बैठना है। खुशी हो गई, हाँ एग्ज़ाम कैंसिल हो गया, आप लोगों को खुश होना था, आप लोग खुश हो लिए, लेकिन अब आपको आगे का प्लान करना है कि किस तरीके से आप लोग जो है वो एडमिशन लेंगे, कॉलेज में एडमिशन लेना है, कौन सा कोर्स करना है, इंजीनियरिंग करनी है, एम बी बी एस करना है, क्या करना है, वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। तो बैठ के सोचो, खाली खुश मत हो, दोनों काम करो, खुश भी हो लेकिन साथ में सोचो और तैयारी भी करो। अगर एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है आईआईटी वगैरह का, नीट का, तो उसके लिए तैयारी में लगे रहो, उसको बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना इस खुशी में कि एग्ज़ाम्स जो है वो कैंसिल हो गए हैं। बाकी क्या-क्या कहा गया उसको भी मैं आगे आप लोगों से डिस्कस करता हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि कल जो है वो PM की मीटिंग थी जिसमें ये डिसाइड किया गया कि जो बोर्ड के एग्ज़ाम्स है वो कैंसिल कर दिए गए हैं, छात्रों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए कि हम लोग इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते बच्चों के साथ। अब यहाँ पे बात ये भी आती है कि अब बच्चों को जो मार्क्स है वो कैसे दिए जाएंगे, जबकि रमेश पोखरियाल जी ने, जो कि एजुकेशन मिनिस्टर है, उन्होंने ये कहा था कि हम सभी को जनरल पास डिग्री नहीं दे सकते, क्योंकि जनरल पास डिग्री दे देंगे तो बात ही क्या रह जाएगी कि कौन सा बच्चा जो है वो अच्छा है और एडमिशन किस बेसिस पे यूनिवर्सिटीज़ में दिया जाएगा। हालांकि Delhi University जो कि ग्रेजुएशन कराती है, पोस्ट ग्रेजुएशन कराती है और पीएचडी वगैरह भी कराती है, उसने भी बोर्ड एग्ज़ाम्स जो कैंसिल हुए उसको सपोर्ट किया है। अब देखना ये पड़ेगा कि जो क्राइटेरिया है, जो Delhi University या पूरे इंडिया की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो क्या क्राइटेरिया बनाती हैं कि बच्चों को किस तरीके से एडमिशन जो है वो यूनिवर्सिटी में वो देंगे। अभी तक तो मेरिट बेस पे होता था और कुछ जगह पे एंट्रेंस पे होता था। अब इस बार क्या क्राइटेरिया किया जाएगा, क्योंकि एवरेज मार्क्स मिल रहे हैं बच्चों को। अब marking scheme भी क्या रहने वाली है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो स्किप मत करिएगा, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। यहाँ पे अब आपकी जितनी भी सारी प्रॉब्लम्स है, सभी प्रॉब्लम्स को मैंने यहाँ पे पॉइंट में लिख लिया और आपको हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दूंगा, तो आराम से समझिएगा इस चीज़ को। फर्स्ट पॉइंट क्या है, Delhi University supports decision to cancel CBSE class twelfth exam, यानी कि Delhi University ने इस चीज़ को सपोर्ट किया है कि 12th के बोर्ड के एग्ज़ाम कैंसिल हो गई। इसका मतलब उनके पास कोई प्लानिंग होगी कि किस तरीके से वो बच्चों को एडमिशन देंगे। सेकंड है हमारा clear direction should be provided to Indian universities to modify admission criteria, यानी कि बाकी अदर जो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको भी एक क्लियर डायरेक्शन देनी चाहिए कि वो किस तरीके से अपने एडमिशन के प्रोसीजर में मॉडिफिकेशन लाएं, बदलाव लाएं, ताकि बच्चे जो है वो एडमिशन ले पाएँ। थर्ड पॉइंट है CBSE should ensure student do not affected with the methodology of awarding marks, यानी कि cbse को बच्चों को ये इंश्योर करना पड़ेगा, स्टूडेंट्स को इंश्योर या फिर के सुनिश्चित करना पड़ेगा कि जो भी तरीका वो अपनाएंगे मार्क्स देने के लिए उससे बच्चों के ऊपर इफेक्ट ना पड़े। अब मार्क्स देने के जो प्रोसीजर है वो दो प्रोसीजर हो सकते हैं, दोनों प्रोसीजर को मैं अभी आप लोगों को आगे बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है an option to appear in the examination for those student who are not satisfied with the result. और जो बच्चे रिजल्ट से अपने सेटिस्फाइड नहीं है, जैसा कि मैंने कहा कुछ बच्चों ने अपनी दिलो जान की मेहनत लगा दी थी कि वो बोर्ड में अच्छा ही स्कोर करें ताकि उन्हें टॉप यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिल पाए, तो उन बच्चों के लिए भी एक ऑप्शन है। सरकार ने एक ऑप्शन रखा है, CBSE ने भी एक ऑप्शन रखा है इसके लिए कि आप लोग दोबारा एग्ज़ाम जो है वो दे सकते हैं। 12th के एग्ज़ाम जो है अगर आप लोग उसके मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं हैं तो उसके लिए आपके पास एक ऑप्शन होगा, जब सिचुएशन जो है वो कंट्रोल में आ जाएंगी तब आप लोग के, आप लोगों को एक मौका दिया जाएगा कि आप लोग जो है एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है उन बच्चों को जो वो बच्चे एग्ज़ाम देना चाहते थे। आपके पास ऑप्शन है, आप अभी भी एग्ज़ाम दे सकते हो। तो आप लोग अपनी मेहनत जो है वो जारी रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। अब देखिए CBSE ने ये तीन इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए हैं, तीनों इंपॉर्टेंट डिसीजन को सुन लीजिए।
फर्स्ट ऑप्शन है CBSE will conduct exam for those student who want to write the exam. जैसा कि मैंने अभी कहा कि CBSE जो है एग्जाम कंडक्ट कराएगी जो बच्चे एग्जाम देना चाहते हैं। सेकंड है a detailed method of evaluation will be uploaded soon by CBSE, यानी कि CBSE किस तरीके से मार्क्स देगी इस चीज़ को वो जल्द से जल्द अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर दे, ये बात भी कही गई है। थर्ड पॉइंट है the average of last three internal exam will be considered, यानी कि जो सबसे मेन बात निकल के आती है कि CBSE ने ये कहा कि जो लास्ट थ्री इंटरनल्स हैं आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के, उसी के बेसिस पे आपके मार्क्स दिए जाएंगे। हालांकि जो दिल्ली के एजुकेशन मिनिस्टर हैं मनीष सिसोदिया जी, उन्होंने ये कहा कि टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स का जो इवैल्यूएशन है उस बेसिस पे आपको मार्क्स दिए जाएं। देखो, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि आप ट्वेल्थ में आप लोगों ने कैसी पढ़ाई करी, कुछ बच्चे ऐसे थे जिनके मार्क्स मान लीजिए कि फर्स्ट सेमेस्टर वगैरह में कम आए होंगे, लेकिन उन बच्चों ने बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली थी और वो इस बार अच्छा स्कोर कर सकते थे। कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनके फर्स्ट सेमेस्टर में अच्छे मार्क्स होंगे या जो पढ़ने में अच्छे होंगे, लेकिन अब वो डिग्रेड हो गए। तो यहाँ पे दोनों पॉसिबिलिटीज़ हैं, हम किसी एक को लेकर नहीं चल सकते। बाकी आपको ट्वेल्थ क्लास में, इलेवेंथ में आप लोग कैसे थे, ये आपको स्कूल के जो टीचर्स हैं इनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रहने वाली। स्कूल के जो टीचर्स हैं वो आप, उन्होंने आपको पूरा एनालाइज किया है पूरे साल में, तो वो आपको यहाँ पे मार्क्स देंगे, ठीक है। बाकी CBSE तो नहीं जानती आपको पर्सनली, तो CBSE तो खाली आपका टेंथ का result ही जानती है कि आपके टेंथ के result में कैसे मार्क्स आए थे, क्योंकि CBSE को तो नहीं पता आपने ट्वेल्थ में कैसी मेहनत करी, के कितनी करी। तो यहाँ पे दोनों पॉसिबिलिटीज़ है। पहली पॉसिबिलिटी है कि ट्वेल्थ के जितने इंटरनल मार्क्स है उसके ऊपर result बनेगा, या फिर के आपके टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जितने भी मार्क्स आए उनका एवरेज लगा के जो है वो result तैयार किया जाए। देखते हैं कौन सा जो है ऑप्शन अपनाया जाता है CBSE के द्वारा। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आप लोगों को तुरंत इन्फॉर्म कर दूंगा। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, ताकि जो भी मैं वीडियोस की नोटिफिकेशन है वो आप लोगों तक आ पाए। अगर कोई भी न्यू अपडेट आती है तो आप तक तुरंत न्यूज़ आ जाएगी, वो भी जेन्युइन न्यूज़ आएगी, कोई जल्दबाजी में मैं आप लोगों को कुछ भी गलत नहीं बताता, ठीक है। And the last point is result will be made as per well defined objective criteria in a time bounded manner. यानी कि ऐसा नहीं है जैसे आपके result, आपके एग्ज़ाम के लिए इतने दिनों से लटका रखा था, एग्ज़ाम होंगे नहीं होंगे, कभी यहाँ फैसला जा रहा है, कभी वो कैंसिल करवा रहे हैं, तो इस तरीके से नहीं होना वा-, होने वाला। एक टाइम बाउंडेड, अ, पीरियड रहेगा जिसके अंदर क्या होगा कि उनको result बना के आप लोगों को जो है वो देना होगा। जो पर्टिकुलर क्राइटेरिया है कि किस तरीके से result को तैयार करेंगे, वो भी एक टाइम बाउंडेड रीजन में वो लोग क्या करेंगे, आप लोगों के सामने इस चीज़ को रख देंगे। अगर आप लोगों को बच्चों ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, और अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, और वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भी इस बात को, और साथ में चैनल को, वीडियो को लाइक भी कर दो। एक और बात, आपका क्या डिसीजन है, आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं कि नहीं देना चाहते हैं, इस बात को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ताकि मुझे भी पता चले कि कितने बच्चे इस फेवर में हैं कि एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट कराए जाने चाहिए, यानी कि वो दोबारा एग्ज़ाम जो है वो देना चाहते हैं, और कितने ऐसे बच्चे हैं जो कि इस डिसीजन से खुश हैं और वो एग्ज़ाम आगे नहीं देना चाहते। Thank you for watching the video. मिलते हैं अगर कोई न्यू अपडेट आती है तब।